Artificial Kidney का जो निर्माड है वो University of California में हो रहा है जो की सेंस फ्रांसिसको अमेरिका में है और जो इसके हैड है उनका नाम है डॉक्टर सीबुरोय जो की बांगला देश के एक नागरिक है और वो अभी इस समय इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे है सन 2013 में इस प्रोजेक्ट की सुरुवात हुई और ये प्रोजेक्ट अभी अपनी किस स्टेज में है हम इस वीडियो के आखिर में जानेंगे और हम सब को जानेंगे इसमें सारे तत्यों के साथ बहुत से किड्नी रोगी ये जानना चाते हैं कि क्या आर्टीफिसल किड्नी सरीर के अंदर लगाई जाएगी अगर लग जाएगी तो क्या ये खराब भी हो सकती है तो देखिए इसका जवाब ये रहने वाला है कि आर्टीफिसल किड्नी आपके सरीर में जैसे आपका किड कर दिया जाएगा आपकी बोड़ी के अंदर और यहीं ख़राब नहीं होगी और यह हमेसा काम करים चाहरी के उसली किरीकौन के पार्ष नें? और इसके अंदर छोटे-छोटे सिलिकोन के नैफरोंस होते हैं, जो की खून को साफ करते हैं, और सरीर में ऐसे बढ़े हुए पानी को, और क्रिटनाइन यूरिया को, और जो भी सरीर के हार्मोन्स होते हैं, उनका बैलनस बनाती है, हैं सेम जो इनसानी किड्णी होती है, उसकी तरह ही, क्या आर्टिफिसल किड्णी लग जाने के बाद, किड्णी रोगी को जो एंटीरिजेक्यन मैडिसीन होती है, जिनको इम्यूनों सीरप कहा जाता है, वो हमेसा खानी पड़ेगी, artificial kidney एक machine है जो की मानव अंग नहीं है सरीर के अंदर जब बहार का कोई अंग लगाया जाता है तो वो reject करती है हमारी body लेकिन artificial kidney का जो material है वो body के साथ match कर जाता है और उसको एक kidney रोगी की body accept कर लेती है इसलिए artificial kidney लगने के बाद किसी भी परकार की कोई medicine नहीं खानी पड़ेगी खास तोर पे anti-rejection medicine का इस्तमाल kidney रोगी को कभी नहीं करना पड़ेगा अब artificial kidney लगने के बाद क्या एक kidney रोगी को erythropoietin hormone उसकी body में ही बनने लगेगा क्या artificial kidney erythropoietin hormone बनाने लग जाएगी तो देखिए erythropoietin hormone हमारी kidney दोरा बनाया जाता है यह सिर्फ इंसानी kidney बना सकती है artificial kidney इसका निर्माण नहीं करेगी और एक kidney रोगी को जिसको artificial kidney लगेगी उसको बहार से ही injection लगा करके अपने सरीर के red blood cells को maintain करना पड़ेगा अब ही सबसे बड़ी बात कि यह कौन सी stage पे चल रही है और यह कब तक available होने वाली है और available होगी तो इसका price क्या रहने वाला है artificial kidney के जो animal trials थे वो 2021 में complete हो चुके हैं और animal trials के बाद human trials के लिए जो United State की food and drug association है उससे human trial की permission मागी गई है लेकिन वहां की सरकार इसको permission नहीं दे रही है human trials करने के लिए तो देखिए कब तक इसका human trial का permission मिलता है अगर permission मिला तो 2023 तक संभव है permission मिलने की क्योंकि सरकार पे दवाब बनाया जा रहा है इसका permission देने के लिए और जल्दी ही United State की food and drug association जो है इसको 2023 में human trial की permission दे देगी अगर इसको human trial की permission मिल जाती है तो यह कब तक मार्केट में आ जाएगी तो देखिए एक साल तक तो human trial सी चलेंगे उसके बाद इसकी report summit करनी पड़ती है वो United State की food and drug association को जमा करनी पड़ेगी वो इस पर research करेंगे और रिसर्च जब सही पाई जाएगी तो इसको publish कर दिया जाएगा और इसका जो price रहेगा वो अभी ते नहीं है इसके price पर अनुमान लगाया जा रहा है तो कम से कम अमेरिका में इसकी जो price है वो 30,000 डोलर रहेगी मतलब लाखों में इसकी कीमत चाहेगी अब बड़ी बात यह आ जाती है कि इंडिया में ये गरीब लोग कैसे ले पाएंगे इंडिया में ये कैसे available हो पाएगी तो देखिए इंडिया में ये जब अमेरिका में आ जाएगी तो इंडिया में आने में इसको 2-2 साल लगेंगे और और ये इंडिया में जो government इसको ले करके आएगी क्योंकि कोई गरीब आदमी 30,000 डोलर नहीं खर्च कर सकता है जैसे बाद ही आपको ये किड्नी अवेलेबल हो पाएगी government के support से अब सबसे बड़ा सवाल कि ये फाइनली कब तक आ जाएगी तो देखिए इसका फाइनली जो आने का टाइम है वो है सन 2025 सन 2025 में ये अमेरिका में अवेलेबल हो जाएगी और वहां पे लोगों को ये मिलने भी ल